Hello welcome friends, guys आज की इस क्लास में हम कुछ डिफरेंसेस को देखने वाले हैं। गाइस जैसा आपको पता है कि एग्जाम में जो डिफरेंस के जो क्वेश्चन होते हैं वो काफ़ी अक्सर आते हैं। तो गाइस अगर आप इन क्वेश्चन को सही कर लेते तो आप काफ़ी अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो गाइस आज आपको icse board class 10th के लिए जो क्लास मिलने वाली है वो आपकी क्लास नंबर 6, और इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं टॉपिक्स को। तो गाइस जैसे टॉपिक्स आपके सामने है कि वर्क पावर में डिफरेंस देखना है, एनर्जी एंड पावर में डिफरेंस देखना है। तो गाइस अगर आपने इस, इस डिफरेंस को समझ लिया तो ये डिफरेंस बहुत ईजी हो जाएगा आपके लिए। तो गाइस आप पहले वर्क और पावर का डिफरेंस देखिए और उसी के बेसिस पर आप एनर्जी और पावर का डिफरेंस समझ सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं, सारे पॉइंट्स को देखते हैं। तो सबसे पहले बात आती है कि वर्क और पावर में क्या डिफरेंस है। तो देखिए पहले जो डिफरेंस आता है, फर्स्ट डिफरेंस, वो आपका आता है डेफिनेशन वाला। तो देखिए क्या डिफरेंस होता है वो आप देखिए। तो गाइस देखिए पहला पॉइंट है आपका work done by the body is equal to the product of force and displacement. तो देखिए आपने पढ़ा होगा कि जो वर्क डन होता है वो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के प्रोडक्ट के इक्वल होता है, तो वही लिखा हुआ है work done by the body equal to the product of force and displacement in the direction of force. बस वही लिख दीजिए आप सिंपल। फिर जब आपकी बात आ जाएगी नेक्स्ट पावर की, तो डेफिनेटली लिख दो रेट ऑफ डूइंग वर्क, बस वही लिखा होगा। आप देखिए सिस्टमेटिक लिखेंगे, it is, it is the rate of doing work by the source. देखिए जब आप एग्जाम में लिख रहे होते तो सिस्टमेटिक वे में लिखना होता है। अब देखिए इस डिफरेंस को क्या हम बहुत अच्छा बना सकते हैं, कैसे बनाएंगे इस वीडियो के एंडिंग में मैं आपको बहुत ही ज़बरदस्त पॉइंट बताऊंगा। अगर इन्हीं डिफरेंस को हम काफ़ी सिस्टमेटिक बनाना चाहें तो कैसे बनाएंगे वो आप समझेंगे इस वीडियो में। गाइस ये तो पहले बात हुई डिफरेंस की, फिर सेकंड डिफरेंस देखते हैं। सेकंड डिफरेंस आपका ये है work does not depend on time, मतलब जो वर्क होता है वो टाइम पर डिपेंड नहीं करता है, लेकिन जो पावर होती है वो टाइम पर डिपेंड करती है, क्योंकि P equal W upon T होता है, तो P time के क्या है रेसिप्रोकल है। तो यहाँ लिखा होगा कि जो पावर होगा, इसमें देखिए ध्यान से लिखा हुआ है power depends on time in which work is done. तो बस आप ये लिख देंगे power depends on time in which work is done. इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट आएगा वो है एसआई यूनिट। तो आप लिखेंगे SI unit of work is joule and SI unit of power is watt. तो गाइस ये बिल्कुल आसान से आप क्या है डिफरेंस को लिख सकते हो। अब गाइस इसको देखिए अगर हमको थोड़ा सिस्टमेटिक और अच्छा करना तो ये कैसे लिखते हैं डिफरेंस को, देखिए मैं आपको कॉलम बना के दिखा रहा हूं, वो आप समझिए। जैसे सपोज करिए हमको ये डिफरेंस लिखना था, अब देखिए इसको देखिए कैसे सिस्टमेटिक बनाएंगे वो समझिए। देखिए अगर हम बात करें, पहले लिख लें सीरियल नंबर, फिर इसके बाद हम लिख लें पैरामीटर, फिर इसके बाद अगर हम लिख लें आपका वर्क, फिर इसके बाद अगर हम लिख लें पावर, तो देखिए क्या होगा। देखिए ध्यान से देखिए बहुत अच्छे से। तो अब हम देखिए क्या करेंगे, जैसे हमने फर्स्ट पॉइंट को क्या है नोट किया जो आपको मैंने बताया, तो फर्स्ट पॉइंट में आप यहाँ लिखेंगे सीरियल नंबर वन और यहाँ पैरामीटर में लिखेंगे डेफिनेशन, मतलब जो आप बता रहे हो डेफिनेशन के बेसिस पे बता रहे हो, तो ये आपका फर्स्ट पॉइंट यहाँ कवर हो जाएगा। फिर जब आप सेकंड पॉइंट पे आएंगे तो देखिए क्या करेंगे, सेकंड पॉइंट पे आने के लिए आपको पता है आप क्या बता रहे हो, टाइम से डिपेंडेंसी बताए हो, तो आप लिखिए टाइम डिपेंडेंसी, यहाँ पे लिखिए टाइम डिपेंडेंसी। फिर इसको आप क्या है जैसा चाहें वैसा क्या है लिख दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब गाइस जो थर्ड वाला पॉइंट है, तो थर्ड वाले पॉइंट में आप लिख दीजिए यहाँ पे एसआई यूनिट, तो फिर यहाँ पे आप उस यूनिट को क्या है रिप्रेजेंट कर दीजिए। मतलब ओवरऑल बात देखिए क्या है कि आपको सारे पॉइंट एक सिस्टमेटिक मैनर में क्या लिखने होंगे। तो गाइस इसको आप ध्यान रखेंगे, फर्स्ट आपका डेफिनेशन हो गया पैरामीटर, दूसरा हो गया टाइम डिपेंडेंट, थर्ड हो गया आपका एसआई यूनिट। अब इसमें आप जो आंसर लिखते हैं तो वो लिखेंगे, मतलब ये फिर आंसर क्या आपका काफ़ी अट्रैक्टिव बनेगा। तो गाइस जब आप सिस्टमेटिक लिखेंगे तो आपको देखिए दिखाई देगा बहुत अच्छे तरीके से। जैसे अगर मान लीजिए अगर हम इन पॉइंट को यहाँ से इस तरीके से हटाते तो इस तरीके से एक टेबल इधर जाती, फिर दो टेबल इधर जाती, तो फिर काफ़ी अट्रैक्टिव आपका आंसर क्या लगता। तो लिखने का एक आपको तरीका भी बहुत अच्छे से समझना है। अब गाइस इसके बाद हम बात करेंगे एनर्जी और पावर में डिफरेंस। सेम डिफरेंस आपको यहाँ पे क्या है कॉपी कर देना। आपको मैंने बताया था कि जो एनर्जी होता है वो वर्क के फॉर्म में होता है, तो कोई बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है, बस सेम टू सेम लिख देंगे। तो देखिए क्या है एनर्जी के डेफिनेशन आपने क्या पढ़ा था, its capacity to do work, बस लिख दीजिए energy of a body is its capacity to do work, बस हो गया। फिर क्या पावर है, वही डेफिनेशन जो आपको अभी मैंने बताई, रेट ऑफ डूइंग वर्क, बस आप लिख दीजिए rate at which energy is supplied by it, बस सिंपल सा आप लिख दीजिए, तो डायरेक्टली आपका डेफिनेशन हो जाएगा। फिर इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है उसी तरीके से टाइम डिपेंडेंसी। तो देखिए यहाँ पर क्या होगा, एनर्जी है तो वर्क का फॉर्म है, तो ये टाइम पे डिपेंड नहीं करेगा, और पावर टाइम पे डिपेंड करेगा, P equal W upon T के अकॉर्डिंग। तो ध्यान रखेंगे does not depend upon time और यहाँ पे डिपेंड्स ऑन टाइम। फिर नेक्स्ट वही है यूनिट आपका पता है एनर्जी है तो यूनिट आपका जूल हो जाएगा ऐसा यूनिट, और अगर आपका पावर तो ऐसा यूनिट आपका वॉट हो जाएगा। तो इस तरीके से गाइस आप डिफरेंसेस को बहुत ही आसानी से समझकर लिख सकते हो। गाइस बस ध्यान रखिएगा कि एक सिस्टमेटिक टेबल आप जब बनाएंगे तो आंसर इतना इंप्रेसिव होगा जो आप सोच भी नहीं पाएंगे। तो गाइस जो ये इंप्रेसिव वे मैंने आपको बताया वो यहाँ पे बताया, इसको आप समझ लीजिए, बहुत ही इंप्रेसिव वे है ये आपका। आंसर को जब आप लिखेंगे तो बहुत ही आपका क्या ये इंप्रेसिव हो जाएगा।
तो ये चीज़ आप बहुत अच्छे से समझ लीजिए। आंसर को जितना आप एग्जाम में इम्प्रेसिव बनाओगे तो वहाँ से आपके नंबर क्या काफ़ी अच्छे से आ जाएंगे। और गाइस जब भी आप वीडियोस को देखते हैं तो आप क्या करें, पोर्ट्रेट मोड में ले आया करिए, तो वहाँ से वीडियो आपको क्या बिल्कुल एकदम क्लियर दिखाई देगा और एक एक वर्ड आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। गाइस यदि आप कुछ पूछना चाहते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और गाइस ऐसे वीडियोस पाने के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन दबाएं, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे वीडियो लाते रहते हैं। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।